दोस्तों इस वक्त सोसल मीडिया पर नेपाल की यह वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है और आप यकीन मानों की एक मिनट दस सकेंड की यह वीडियो नेपाली इंडोस्टी को हवा में उडाते हुए नजर आ रही है पहले देखिए यह वीडियो कुछ समझ गया है अपने डर पर काबू रखाओ तुम्हें मच पर भरोजा है न देखो मेरी आँखों में देखो देखो मेरी तरफ देखो देख देख देखो देखो मतलब भाई केमरा मैन और इडिटर को 21 तोपों की सलामी मिलनी चाहिए आप सभी के जानकारी के लिए बता दू कि ये वाइट सिक्वेंस अलू अर्जुन की फेमस फिल्म सायरांडू की है लेकिन जिस तरीके से ये लोग इस सिक्वेंस को रिक्रियेट किये है वो भी जीरो बजेट में काविले तारीफ है और जोड़दार तमाचा है उनके गाल पर जो बोलते है कि नेपाल में साउथ जैसा मूभी नहीं बनाया जा सकता ये जो नए जेनेरेशन के क्रियेटर है वो कम बजेट में भी फ्वार करें रख देगी भाई बस इनको एक मौका मिलना चाहिए भाई मूभी बनाने की नियत होनी चाहिए बजेट से कोई फर्क नहीं पड़ता एक्जामपल के लिए अभी थियेटर में लगी अजय देवगन की फिल्म सैतान की ही ले लो सिर्फ एक ही घर में बनी हुई फिल्म आपकी सांसे अटका के रख देगी तो भाई फिल्म की स्टोरी, स्क्रीन प्ले और पर्फरमेंस ज़्यादा मेटर करती है ना की स्टार और बजेट आप इस वीडियो में दिख रहे लड़की या बच्चे को नहीं जानते बट प्रोपर मेकिंग में बनी यह क्लिप देखकर आपको भी मजा जरूर आया होगा दिल से बताईएगा आप लोग दोस्तों सिर्फ क्रियेटर की चाहने से नहीं बलकि नेपाल के ओडियंस को भी अच्छे फिल्मों को सपोर्ट करना होगा तब जाके कही न कहीं इंडरस्टी को कुछ भला हो सकता है बाकि किस किस को लगता है ऐसे यूथ क्रियेटर को नेपाली सिनेमा में आना चाहिए कमेंट करके जरूर बताए वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करे नेपाल तथा नेपाल से जुड़ी ऐसा ही वीडियो देखने के लिए हमारे साइनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद आपका देन सुबहो